प्रधानमंत्री Narendra Modi ने पीएम पद से दिया इस्तीफा। 8 जून को नई सरकार में ले सकते हैं पीएम पद की शपथ। सरकार तो बन जाएगी, लेकिन चुनौतियां बढ़ती नजर आएंगी। आने वाले पांच सालों में BJp की बढ़ेंगी मुश्किलें। कई सारी चुनौतियों का रखना होगा ध्यान। अब सबके सलाह पर पीएम को करना होगा काम। नमस्कार, स्वागत है आपका Khabar India में। मैं हूं आपके साथ सृष्टि। देश में एक बार फिर से Modi सरकार बनने जा रही है। Narendra Modi ने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। राष्ट्रपति ने उनका इस्तीफा स्वीकार कर लिया है। खबर है कि Modi 8 जून को पीएम पद की शपथ ले सकते हैं। हालांकि शपथ ग्रहण से पहले 7 जून को एनडीए के सांसदों की बैठक होगी। इस बैठक में नए सांसद अपना परिचय देंगे। बैठक के बाद पीएम Modi का संबोधन होगा। लेकिन देश में भले ही Modi सरकार बनने जा रही है, पर अब पीएम Modi के सामने कई बड़े चैलेंज होंगे जिससे उनको सामना करना होगा, क्योंकि इस बार के लोकसभा चुनाव में जनता का मूड पता चल गया है। क्योंकि एनडीए को 543 में से दो सौ तिरानवे सीट ही मिली है। साथ ही इंडिया गठबंधन के खाते में 232 सीटें आई हैं। अगर बात अकेले BJp की करें तो उसको सिर्फ 240 सीट ही मिली है, जबकि उम्मीद 300 पार की थी। BJp के पास अब बहुमत नहीं है। ऐसे में एनडीए के सहारे सरकार बन तो जाएगी, लेकिन अब चुनौतियां भी कई सारी बढ़ जाएंगी। कामकाजी फैसले लेते समय BJp को सहयोगी दलों का भी ध्यान रखना होगा। चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं कि देश के प्रधानमंत्री के सामने अगले पांच साल में कौन-कौन से बड़े चैलेंज होंगे। पीएम Modi के सामने अगर पहले चैलेंज की बात करें तो पूर्ण बहुमत ना होने की वजह से अब अपने कुनबे को प्रायोरिटी देनी होगी। प्रधानमंत्री Narendra Modi के सामने परिवार को एकजुट रखना बड़ी चुनौती होगी। कानून और बिल में अब सरकार को Nitish Kumar और चंद्रबाबू नायडू का भी ख्याल रखना होगा। ये बात तो जगजाहिर है कि नीतीश और नायडू BJP के दोनों ही साझेदार उनके प्राथमिकता वाले मुद्दों पर कभी एकजुट नहीं रहे हैं। नीतीश और नायडू दोनों ही नेता कीमत वसूलने में माहिर रहे हैं। अब बजट से लेकर राज्य तक के लिए वो Modi सरकार से कुछ और ज्यादा की उम्मीद करेंगे। अब स्पेशल राज्य का मुद्दा बड़ा बना रहेगा। दोनों ही नेता बिहार और आंध्र प्रदेश के लिए पहले से ही स्पेशल राज्य की मांग करते रहे हैं और प्रधानमंत्री Modi के लिए अपने आप में ही ये बहुत बड़ा चैलेंज है। इसके साथ ही आपको बता दें कि BJP के जो सहयोगी दल है उनकी विचारधारा थोड़ी अलग है। कई मुद्दों को लेकर सहयोगी दलों और BJP के बीच सोच का काफी अंतर है। ऐसे में BJP को अपने एजेंडे पर काम करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। 2014 के बाद से BJP ने अपने तमाम एजेंडों पर काम किया और उन्हें पूरा भी किया। अब पार्टी के एजेंडे में यूनिफॉर्म सिविल कोड, एक राष्ट्र एक चुनाव और जनसंख्या नियंत्रण कानून जैसे बड़े मुद्दे थे, लेकिन Modi सरकार को थोड़ा अब सोचकर कदम बढ़ाने पड़ सकते हैं।
सीटों के इस झटके के बाद अब BJp को पार्टी संगठन में भी बदलाव की ओर सोचना होगा। आने वाले दिनों में पार्टी रिस्टार्ट के मूड में दिखाई दे सकती है और ये बात भी किसी चैलेंज से कम नहीं है। जीत के बाद पीएम Modi ने अपने विजयी भाषण में इसके संकेत दिए कि उनकी सरकार कई बड़े फैसले लेगी, लेकिन ये पांच साल Modi की चमक को फिर से वापस लाने के लिए भी होंगे। इसके लिए Modi सरकार को अपनी नीतियों को और ज्यादा धरातल पर उतारना पड़ेगा। सबसे बड़ा चैलेंज BJp और Modi जी के लिए आने वाले दिनों में महाराष्ट्र, दिल्ली और हरियाणा में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। BJp पर अब तीन राज्यों में बेहतर प्रदर्शन करने का दबाव रहेगा। दिल्ली को छोड़कर बाकी दो राज्यों में लोकसभा चुनाव के नतीजों ने पार्टी के लिए टेंशन बढ़ा दी है। दिल्ली में भले ही आम आदमी पार्टी का सफाया होता दिख रहा हो, लेकिन यह भी सच है कि विधानसभा चुनाव में उसने हमेशा जोरदार वापसी की है। ऐसे में BJp को इस पर भी खास ध्यान देना होगा। BJp ने अगर आने वाले सालों में इन चैलेंजेस पर ध्यान नहीं दिया तो उनके लिए और भी ज्यादा मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। वैसे आपको क्या लगता है, BJp इस बार क्या कुछ बदलाव करेगी? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। देश दुनिया के बाकी तमाम खबरों के लिए Khabar India के साथ बने रहिएगा।